तो फ्रेंड्स, जो हमने डीमर्जर का टॉपिक आज किया उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया था, बहुत पुराना वीडियो है ये, लेकिन शायद आपको उसका काफी अच्छा प्रैक्टिकल रेलेवेंस आज पता चलेगा उसका। तो मैं वो वीडियो प्ले करना चाहूंगा। तो आज का प्रैक्टिकल हम डीमर्जर का वो वीडियो चलाते हैं जो बहुत पुराना है, लेकिन तब भी कॉन्सेप्ट वाइज, अंडरस्टैंडिंग वाइज आज भी रेलेवेंट है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा और आप इस वीडियो से इस डीमर्जर टॉपिक को और बेहतर तरीके से समझोगे। तो वो वीडियो प्ले किया जाए। फाइन।
हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले बहुत बहुत आप लोगों को बधाई। मार्केट ऑल टाइम हाई पे है और हमने अपने क्लासेस में भी यही बोला था कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट वाले कभी भी हारते नहीं हैं, उन्हें हमेशा जीत मिलती है। बट लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए आपको सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो है धैर्य। आपको थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ेगा। अगर आपने फंडामेंटल एंड टेक्निकल्स देखकर पैसा लगाया है तो आज नहीं तो कल वो आपको जरूर रिटर्न देगा और यही बात आज के मार्केट के रिटर्न से प्रूव हुई है। आज मॉर्निंग में सिंटेक्स लिमिटेड का शेयर खुलते ही 78% ये शेयर डाउन हो गया। मेरे पास बहुत सारे व्हाट्सएप मैसेजेस आने लगे, कॉल्स आने लगे, सर ये क्या हो गया, क्योंकि हमने सिंटेक्स लिमिटेड के इंडस्ट्रीज के शेयर्स को कहीं ना कहीं हमने बोला था बाई करने के लिए। तो घबराने की जरूरत नहीं है, हमने अपने क्लास में कॉन्सेप्ट कवर किया हुआ है डी मर्जर का। डी मर्जर मतलब क्या होता है, जब एक कंपनी दो भाग में डिवाइड हो जाती है। मर्जर मतलब जब दो कंपनी मिलती है तो उसे मर्जर कहते हैं। डी मर्जर मतलब जब एक कंपनी दो भाग में डिवाइड हो जाती है तो उसे डी मर्जर कहते हैं। ये मान लीजिए रह गया सिंटेक्स, छोटा है ना थोड़ा, और ये रह गया rest of the division. Sintex limited के दो डिवीजन हुआ करते थे, एक हुआ करता था प्लास्टिक डिवीजन, एक हुआ करता था प्लास्टिक डिवीजन और एक हुआ करता था टेक्सटाइल डिवीजन। एक हुआ करता था प्लास्टिक डिवीजन और एक हुआ करता था टेक्सटाइल डिवीजन। तो अभी जो सिंटेक्स का आपको शेयर प्राइस नजर आ रहा है वो टेक्सटाइल लिमिटेड का नजर आ रहा है और rest of the company is for plastic division. इसकी भी आगे लिस्टिंग होगी या इसका जो वैल्यू बच गया है वो आपको कंपनी जरूर कंपनसेट करेगा उसके एक नए शेयर देकर। जैसे कि हमने क्लास में भी क्वेश्चन किया था, आपको याद होगा क्लास में हमने मर्जर के ऊपर क्वेश्चन किया था और तब हमने उसको प्रैक्टिकली समझाया था। तो बहुत लोग घबरा गए because काफी लोगों को तो इन सब चीजों का नॉलेज नहीं होता है, बिना नॉलेज के वो पैसा मार्केट में लगाते हैं और बाकी लोग सीए भी बन जाते हैं लेकिन उनको मार्केट की नॉलेज नहीं हो सकती या नहीं होती है, वह नहीं लेते, बस रट्टाफिकेशन कर कर वो एग्जाम किसी तरह से क्लियर कर लेते हैं। बट अब बड़ा मुश्किल हो जाएगा एग्जाम क्लियर करना भी, because अब एग्जाम में भी ये सारे प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट आ रहे हैं। तो जिन्होंने जिन्होंने लॉन्ग टर्म होल्डिंग किया है उनको घबराने की जरूरत नहीं है, वो स्टे इन्वेस्टेड रहें, कोई दिक्कत नहीं है। आपको एक और शेयर मिलेगा, that will be of textile division. Hence लर्न मोर अर्न मोर, पहले लर्निंग कीजिए फिर अर्निंग कीजिए। इसी सिलसिले में मैं आप लोगों को ये भी इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं कि मैंने एक सेपरेट मैंने भी डिवीजन कर लिया है स्टॉक मार्केट का, क्योंकि जब मैं SFM पढ़ाता हूं तो मेरा भी बहुत मन करता है कि मैं थोड़ा और डिटेल में जाऊं, जो कि मैं नहीं जा पाता because of our syllabus. तो अब हमने उसकी मर्जर कर दी है, हमने एक separate division stock market lectures का शुरू किया है। डेफिनेटली आपको बहुत फायदा होगा, आप उसे जरूर करने की कोशिश करेंगे। और डेफिनेटली जो हम कहते रहते हैं learn more and earn more, वो बिल्कुल प्रूफ होगा। घबराइए मत, मार्केट आपका साथी है, मार्केट आपका दुश्मन नहीं है। मार्केट के साथ चलिए, मार्केट के ट्रेंड को समझिए, मार्केट के ट्रेंड के साथ रहिए, डेफिनेटली आपको अच्छा रिटर्न मिलेगा। Thank you so much. I am eagerly waiting to see you all in my stock market lectures. Definitely बहुत ही अच्छा वो लेक्चर होने वाला है, जिसके लिए मैं बहुत ज़्यादा ओवर एक्साइटेड हूँ। आप भी आइए, अपने नॉलेज को बढ़ाइए और मार्केट में अर्निंग की स्कोप को बढ़ाइए। Thank you so much.
तो I hope आपको डीमर्जर टॉपिक का थोड़ा नॉलेज और हुआ। जैसे जैसे और आप आगे बढ़ेंगे, अप टू डेट रहेंगे, बिजनेस न्यूज़, स्टॉक मार्केट से अप टू डेट रहेंगे, तो आपको ये सारे न्यूज़ और भी मिलते रहेंगे और ज़्यादा बेटर आप रिसर्च कर पाओगे। Fine sir.